Students, I am Saurabh Kumar Pandey, teaching for various UPSC, SSC and state exam from last more than 10 years. तो आज का जो हमारा डिस्कशन है, आज हमने टू सेशन प्लान किए हैं। ssc je की जो रिस्पॉन्स शीट आई है, अब हमारे पास क्वेश्चन अवेलेबल है। जीएस वगैरह में भी क्या पूछे गए, जैसे कई बच्चों का पेपर बहुत अच्छा हुआ, कुछ लोग 38 40 तक भी क्वेश्चन करके आए, और कुछ बच्चों को मैं मैसेज देख रहा था कि सर क्वेश्चन ज़्यादा नहीं हुए या कोई सेट टफ आ गया। तो अब पेपर हमारे सामने अवेलेबल है, एक बार उसकी एनालिसिस भी हो जाएगी कि कौन से क्वेश्चन क्लास के थे, कौन से क्वेश्चन क्लास के नहीं थे, किन क्वेश्चन को बिल्कुल भी अटेम्प्ट नहीं करना चाहिए था जहाँ रिस्क की बात थी। तो सारी चीज़ें पेपर सामने है, उसमें डिस्कशन हो जाएगा। कॉपी में कौन सी चीज़ें कराई हैं, कौन सी नहीं कराई हैं, वो मैं आपको साथ साथ बताता जाऊँगा। इसके पहले कुछ अनाउंसमेंट का भी पार्ट है। एक अनाउंसमेंट तो ये है कि आरआरबी जेई का बैच UNACADEMY स्टार्ट करने जा रहा है, जल्दी ही वो डिटेल्स आ जाएंगी आपके पास, मतलब अगले हफ्ते आप मान के चलिए दो चार दिन में आरआरबी जेई का बैच आ जाएगा। डिटेल्स वगैरह आपको दो तीन दिन में मिल जाएंगी, नेक्स्ट वीक तक शायद लॉन्च कर देंगे। तो अनाउंसमेंट पार्ट एक तो ये है, गेट एंड ईएससी के लिए मॉक टेस्ट है ये, गेट 2023 दिसंबर 4 और 18 को। एक तो ये अनाउंसमेंट है, all India mock test GATE 2023 GATE and ESC 4 दिसंबर 18 दिसंबर, उसके बाद 8 15 22 29, ये मॉक टेस्ट गेट के लिए। कोड किसी भी एजुकेटर का यूज कर सकते हैं, मेरा वाला कोड है GSLIVE, G S L I V E, G S L I V E. एक अनाउंसमेंट ये है। दूसरा है एक हाल फिलहाल के जो बैचेज हैं, एक उड़ान बैच गेट 2024 का नवंबर 24 को लॉन्च हुआ है। ये उड़ान बैच गेट 2024 जो लेटेस्ट बैच है अभी नवंबर चौबीस, नवंबर 24 को स्टार्ट हुआ है सिविल का। तो इसी तरह से अदर ब्रांचेज में भी है, Mechanical में भी है, इसी इलेक्ट्रिकल में भी है। स्टार्ट हुआ है स्टील स्ट्रक्चर विवेक गुप्ता ने स्टार्ट किया है। इंजीनियरिंग हाइड्रोलॉजी एनवीएल के प्रकाश ने शुरू किया है। टाइमिंग इनके 9:15 और 5:30 पे चल रही है। अब आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चंस पे। वॉइस वगैरह सभी को ठीक आ रही है? आगे बढ़े, वो कंफर्म कर दीजिए, शुरू करें सेशन को। हम्म, ठीक।
सबसे पहले ये वाला पेपर देखें। देखो अब इस तरह क्वेश्चन आए थे। देखो यहाँ से देख सकते हैं कि क्वेश्चन, देखिए एक क्वेश्चन तो आया था एटॉमिक नंबर ऑफ टंगस्टन, Atomic number of tungsten. जो सब्जेक्ट मैंने आपको कहे थे, सब्जेक्ट जो मैंने आपको कहे थे उनमें पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी। भाई जीएस में क्या क्या सब्जेक्ट हमने बोले थे जो जहाँ से क्वेश्चन रहेंगे, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी। उसके अलावा बोला था GK and current affairs including economy, environment, और एक सब्जेक्ट आपका नाइन टेंथ की एनसीईआरटी से फिजिक्स केमिस्ट्री, नाइन टेंथ की एनसीईआरटी से फिजिक्स केमिस्ट्री। ये बात हमारी हुई थी या नहीं, पहले ये बताओ। जीएस के नाम पे जो सब्जेक्ट हमने कहे थे, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी पढ़ा भी दिए थे। GK and current affairs including economy ये कराया था चौथा सब्जेक्ट। पांचवा मैंने बोला था लाइफ साइंस मतलब बायो, और छठा सब्जेक्ट मैंने बोला था एनवायरनमेंट। फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए मैंने कहा था कि एई जेई के पेपर में क्वेश्चन आते हैं और इसके लिए नाइन टेंथ की एनसीईआरटी बुक आपको पढ़नी पड़ेगी। कई बार ये डिस्कशन हुआ था, बिल्कुल सीधा क्वेश्चन है कि टंगस्टन का एटॉमिक नंबर बताइए, तो क्या पहले से नहीं पता था ये क्वेश्चन आएगा? नाइन टेंथ की एनसीईआरटी हमने बोला था ये पढ़ के जाइएगा, atomic number of tungsten question आया हुआ है। अब जिसने इस बात को सुना होगा बना पाया होगा, नहीं तो नहीं बना होगा। टंगस्टन बल्ब में यूज होता है फिलामेंट के तौर पर, हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, ये पढ़ाया भी था मैंने, और वो वाला क्वेश्चन भी एक सेट में आया हुआ है। अभी आगे हम क्वेश्चन देखेंगे, ये भी आया हुआ है। तो ये जनरल क्वेश्चन है, ये बनना चाहिए था। इस क्वेश्चन को मैं ये नहीं मानूंगा कि बहुत टफ क्वेश्चन है आपसे नहीं बनता, ये क्वेश्चन बनना चाहिए था। एक क्वेश्चन है एक कंपनी लॉ के बारे में, ये आपसे नहीं बनता, ये आपके एग्जाम के मतलब का भी नहीं था, ये आप, आपसे नहीं बनता, कोई दिक्कत नहीं थी, किससे भी नहीं बनता। ये सीका वाला जो क्वेश्चन आया था नहीं भी करते कोई दिक्कत नहीं आती इससे। ये देखो फिर एक केमिस्ट्री का क्वेश्चन, कैटायन, अनायन एंटिटीज और डिफरेंट मेटल आयन। अब इससे तो जीएस का लेना देना नहीं, ये तो नाइन टेंथ फिजिक्स केमिस्ट्री मैंने बोला था, वहीं पर बने तो बने। कोऑर्डिनेशन आइसोमरिज्म दे रखा है इन्होंने, ये क्वेश्चन आपसे बन सकता था, पढ़ाया भी हुआ है। रिवर के ओरिजिन कहाँ कहाँ से हैं, ये क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए था। अब आप बताइए निम्नलिखित में से कौन सी नदी का बेसिन देशांतर 77 डिग्री 81 डिग्री पूर्व और अक्षांश 23 डिग्री 26 डिग्री उत्तर तक फैला हुआ है और जिसका 470 मीटर की ऊंचाई पर मध्य प्रदेश के भोपाल जिले में उद्गम होता है। तो अब आप मुझे बताइए, ओरिजिन साफ साफ बोल रहा है, आपको लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड ना पता कोई दिक्कत नहीं, पर एमपी की बात कर रहा है, चेनाब रिवर एमपी से आती है क्या? कावेरी का ओरिजिन एमपी बताया है क्या आपको? कावेरी मैंने बताया है ब्रह्मगिरी हिल्स कर्नाटका। चेनाब चंद्रभागा स्ट्रीम पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है। रावी नदी, ये तीन तो वैसे ही नहीं होंगे, ये तो इंडस सिस्टम का पार्ट है, सीधे सीधे बेतवा आंसर था, ये क्वेश्चन बनना चाहिए था। अब आप बताइए पढ़ाया कि नहीं पढ़ा रखा है क्वेश्चन? ट्रिब्यूटरीज वगैरह बता रखी है, कौन सी रिवर का ओरिजिन कहाँ से, सब बताए हुए हैं। शुरू की तीनों पढ़ी हुई है, बेतवा ही पढ़ी हुई है, ये तीनों एमपी में जाती हैं क्या? वन टू थ्री, ये क्वेश्चन बनता।
ये पेपर डिस्कस करना इसलिए भी जरूरी है कि भाई क्लियर कट पता चले कि जो पढ़ाया क्वेश्चन थे या नहीं थे। पहली प्राइवेट ट्रेन, कॉपी में देखो जीके में लिखा हुआ क्वेश्चन है, जीके में सीधा सीधा लिखाया हुआ क्वेश्चन है। तेजस आईआरसीटीसी ने चलाई थी, पहली प्राइवेट ट्रेन थी और लखनऊ दिल्ली इसका रूट है। और एक बार नहीं कई बार पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है ये। यूट्यूब के लेक्चर्स देखोगे आप, कई बार पढ़ाए हुए हैं, उसमें भी लखनऊ ते, तेजस, एक महाकाल एक्सप्रेस का जिक्र किया था मैंने, आईआरसीटीसी ने चलाई थी। ये क्वेश्चन कम से कम पचासों बार पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है। लखनऊ नई दिल्ली तेजस आईआरसीटीसी ने चलाई थी, पहली प्राइवेट ट्रेन है। फिर वंदे भारत भी पढ़ाई हुई थी, बुलेट का रूट कहाँ पर है वो भी पढ़ाया हुआ था। ये सीधा सीधा क्वेश्चन है। ये जरा देखना, ओलंपिक गेम कहाँ पर होंगे 2028 बताया कि नहीं बताया। ये शिफ्ट पहला वाला है, जो सिविल की पहले शिफ्ट थी वही क्वेश्चन है ये। मैं पूछ रहा था यूट्यूब में तो कई लोग कह रहे हैं सर ओलंपिक पे क्वेश्चन ही नहीं आया। मैंने पूछा था कि ओलंपिक से क्वेश्चन था कि नहीं, तो कह रहे सर ओलंपिक तो पूछा नहीं है। ये क्वेश्चन देखो जरा, ओलंपिक का नहीं किसका क्वेश्चन है ये। 2028 में ओलंपिक कहाँ होंगे, सीधा सीधा क्वेश्चन है, लॉस एंजलिस। कॉपी नहीं पलटेंगे, नहीं सब्जेक्ट पूरे करेंगे तो पेपर नहीं बनेगा। केवल इस पेपर की बात नहीं है, मैं किसी पेपर की भी बात कर रहा हूँ। अब ये क्वेश्चन देखो, सर विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के डायरेक्टर कौन बने, हमें नहीं पता है। ये क्वेश्चन में थोड़ा बहुत दिमाग लगा सकते थे। कैसे लगा सकते थे? इसरो के बहुत सारे सेंटर हैं, मैंने क्या पढ़ाया था, इसरो कब बनी है, इसरो के कौन कौन सेंटर हैं, ये सब बताया हुआ है। सतीश धवन सेंटर श्रीहरिकोटा, विक्रम साराभाई, सब पढ़ाए हुए हैं। के सिवन पूरे इसरो में, इसरो के चेयरमैन थे, रिटायर हो गए, इनकी जगह एस सोमनाथ आए हैं, ये दोनों नाम पढ़ाए हुए हैं। के सिवन इसरो के चेयरमैन थे, इनकी जगह एस सोमनाथ आए, ये दोनों नाम पढ़ाए हुए थे। और विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर की बात कर रहा है तो ये दो तो वैसे ही एलिमिनेट हो गए। इन दोनों में से आपको सोचना था, इन दोनों में से आपको सोचना था। मैक्सिमम इसरो के चेयरमैन जो आपने देखे होंगे, ज्यादातर ज्यादातर आप पुराने दस नाम उठा के देख लो, मैक्सिमम जो लोग हैं साउथ से ही रहे हैं। तो नाम इसी तरह का, माधवन नायर, कस्तूरी रंगन, सोमनाथ, सिवन, इस तरह का ही नाम यूज होता है बार बार। अगर आप पिछले दस साल का भी डाटा उठा के देख लोगे, इसी तरह का नाम। उन्नी कृष्णन नायर फेमस साइंटिस्ट भी हैं, उन्नी कृष्णन नायर जो है फेमस साइंटिस्ट भी है। तो इतना तो मार्जिन लेके चलना ही पड़ता है एग्जाम में कि दो ऑप्शन आप एलिमिनेट करेंगे, बाकी दो में ही सोचना था। पर ज्यादा कन्विंसिंग था कि साउथ इंडियन का, साउथ इंडिया का ही कोई पर्सन टिक करो आप, तुक्का भी लगाते तो ये लगा सकते थे, नाम नहीं भी पता था तो भी वो ऑप्शन आप टिक कर सकते थे। पहली पे कमीशन ये मेरा पढ़ाया भी नहीं है, मैं मान के चल रहा हूँ बनेगा भी नहीं। हाल फिलहाल का पूछता तो फिर भी बना लेते, पे कमीशन वाला क्वेश्चन मैंने नहीं पढ़ाया और ये क्वेश्चन 96 वाला पूछा हुआ है तो ध्यान भी नहीं रहेगा। ये क्वेश्चन को मान के चल रहा हूँ नहीं बनेगा।
अब ये हिंदी में लिखा है, ये इंग्लिश में तो इसने मेंशन नहीं किया, चलो कोई नहीं। कोशिका झिल्लियों में उपस्थित, अब यहाँ पर डैश संरच-, संरचनात्मक सहायता प्रदान करते हैं, पारगम्यता प्रदान और वाहक अणु के रूप में कार्य करते हैं। ये, अ, इंग्लिश में तो उसने लिखा नहीं, हिंदी में दे रखा है पूरा। ये कोशिका झिल्लियों में मतलब मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन में यूज होता है। हाँ, तो सेल मेम्ब्रेन किसकी बनी होती है? आप मुझे से केवल ये बता दीजिए, को-, कोशिका झिल्लियों का मतलब सेल मेम्ब्रेन से है, तो सेल मेम्ब्रेन के बनने में कौन यूज होता है? प्रोटीन नाम बार बार आया हुआ है। मैक्सिमम चीज जो सेल के बनने में यूज हुई है लिपिड एंड प्रोटीन, तो लिपिड एंड प्रोटीन, और इसमें भी मैंने बताया था जो साइटोप्लाज्म वगैरह होता है वो 90% से ऊपर प्रोटीन है। तो सेल के अंदर अगर सेल मेम्ब्रेन वगैरह की बात आए तो प्रोटीन, या तो फिर बाई लिपिड लिखता, प्रोटीन नहीं लिखता तो बाई लिपिड। विटामिन का तो रोल भी नहीं इसमें। विटामिन तो मैंने बताया था कि कोई एनर्जी नहीं देता बॉडी को, पर बॉडी में कई सारे फंक्शन के होने के लिए जरूरी होता है। एज इट इज कॉपी की लाइन है ये। और कौन सी चीज किससे बनी हुई है सेल में, पूरा का पूरा लिखवा रखा है। ये क्वेश्चन सबसे बनेगा, लाइफ साइंस में कॉपी में लिखा हुआ है। लाइव डिस्कशन चल रहा है, किसी को लगे कि सर ये क्वेश्चन आपने झूठ बोल रहा, आपने नहीं कराया, तो सामने लिखना। अब तुम गोल मोल बात नहीं कर पाओगे। जो दो चार फर्जी आईडी वाले हैं उनके लिए भी बोल रहा हूं मैं, फेक बात नहीं कर पाओगे आप। सामने क्वेश्चन है और सामने बोलो, अगर तुम्हें लगता है नहीं आया, अभी मैं नोट्स पड़े हुए हैं इसी पे, सामने नोट्स ओपन करके दिखा दूंगा, ये क्वेश्चन देखो यहाँ पर है। कोई 2015 में जीएस पढ़ के कह रहा है क्वेश्चन नहीं बने, कोई 22 में बोल रहा है नहीं बने। फुल टाइम मेंबर सेबी के, अब इसमें से अश्विनी भाटिया मैंने नहीं पढ़ा है, सेबी की चेयरमैन कौन बनी है, क्वेश्चन कायदे से वो आना चाहिए था। सेबी में चेयरमैन कौन बनी है, सही क्वेश्चन वो होना चाहिए था, क्योंकि स्टैंडर्ड वही था कि भाई सेबी अजय त्यागी को रिप्लेस करके माधबी पुरी बनी है पहली वुमेन। ये अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो किसी एग्जाम में भी आएगा भी। तो अजय त्यागी को रिप्लेस करके माधबी पुरी चेयरमैन बनी है सेबी में, पर ये चेयरमैन नहीं पूछ रहा है, ये कह रहा है मेंबर नए कौन बने हैं मार्च 2022 में। एम राजेश्वर राव, ये ऑप्शन आप स्किप कर सकते थे, भले क्वेश्चन नहीं बनता, मैं मान के चल रहा हूँ, मैं मान के चल रहा हूँ कि ये क्वेश्चन नहीं बनता, अश्विनी भाटिया मैंने पढ़ाया भी नहीं है, पर इसमें एम राजेश्वर राव एक ही ऑप्शन एलिमिनेट हो सकता था, बाकी तीन में आपको दिक्कत होती। ये क्वेश्चन मान के चल रहे हैं नहीं बनेगा। एम राजेश्वर राव तो आरबीआई के डिप्टी गवर्नर ना, आरबीआई डिप्टी गवर्नर की लिस्ट में नाम लिखा है ये वाला, पर बाकी दोनों में भी तीन ऑप्शन बचेंगे तब भी कंफ्यूजन होगा, क्योंकि नाम यहाँ पर इसरो, इसरो में तो नाम बता दो कि साउथ इंडियन पर्सन है वही होंगे, यहाँ आपको दिक्कत आती। प्रो कबड्डी लीग कहाँ पर हुआ, ये सब आप अपने आप आंसर करिए, ये स्पोर्ट्स में पढ़ाता भी नहीं हूँ मैं ये सब चीज़ें। छोटे मोटे जो इवेंट इस तरह के होंगे, प्रो कबड्डी लीग वीग, वो अपने आप से आप बना पाओ तो बना पाओ। ये कह रहा है कि कौन सी टीम जीती थी इसमें।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन लेन वाले स्वर्णिम गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, पुराना क्वेश्चन है ये भी, इसके बारे में क्या बात सही है? गोल्डन क्वाड्रिलेटरल चारों मेट्रो सिटी जोड़ रहा है, फोर बाई सिक्स लेन वाले गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के बारे में क्या सही है? तो ये लिखा है सीधा सीधा, इसमें क्या गलती करोगे? गोल्डन क्वाड्रिलेटरल से क्या होगा? बड़े शहरों के बीच समय, दूरी, आवाजाही का खर्च बढ़ेगा। इससे बड़े शहरों के बीच समय, दूरी और आवाजाही का खर्च बढ़ेगा। इसमें से कह रहे हैं सही नहीं है बताना है, तो अगर खर्च बढ़ेगा तो ऐसी चीज बनाना चाहेंगे क्या? सही नहीं पूछ रहा है, इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है। आपको इसमें कुछ पता हो ना पता हो, गवर्नमेंट ऐसा प्रोजेक्ट लाना चाहेगी क्या जो महंगा पड़े, जो ट्रांसपोर्टेशन और कॉस्टली पड़े? क्या इसमें किसी के पढ़ाने की जरूरत है? अगर आप खुद अभी फिर अगला पेपर देने बैठो और आपसे कहा जाए कि कोई फ्लाईओवर बनाया जा रहा है जिससे लोगों का समय और लगे, कि किसी नदी के ऊपर कोई ब्रिज बनाया गया है ताकि लोगों को छह घंटे और ज्यादा लगे जाने में, ये आंसर करोगे क्या कभी? ये लिख रहा है सही नहीं है, क्या स्टेटमेंट सही नहीं है? तो बड़े शहरों के बीच समय, दूरी और आवाजाही का खर्च बढ़ना चाहिए, करेक्ट हो सकती है क्या ये बात? इसमें किसी को पढ़ाने की जरूरत है ये वाला क्वेश्चन करने के लिए? जो नहीं बनेगा वो भी बता रहा हूँ, जो बनना चाहिए वो भी बता रहा हूँ कि समय, दूरी, आवाजाही कम होनी चाहिए, ऐसा प्रोजेक्ट बनाया जाएगा। नॉन प्लान रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ये नहीं पढ़ाया हमने, ये क्वेश्चन नहीं करा, इकोनॉमिक क्वेश्चन है ये। ये क्वेश्चन बताओ किससे नहीं बन पाएगा भैया? रेपो रेट, ये बैंक रेट क्या होता है, सेंट्रल बैंक मतलब आरबीआई का फंक्शन क्या है और कमर्शियल बैंक क्या काम करते हैं, ये किससे नहीं बनेगा बोलो? इसमें कोई ऐसी चीज है जो ना बना पाओ क्वेश्चन? भाई आंसर दिख रहा है वो छोड़ो, ये आपने कराया कि नहीं कराया? नोट जारी कौन करता है? दो रुपए और उससे ऊपर का नोट जारी कौन करेगा? बैंक रेट को तय कौन करता है? केंद्र सरकार। इसका रिजर्व बैंक का फंक्शन क्या है? सीधा सीधा क्वेश्चन है। कमर्शियल बैंक आपके जो आप पैसा जमा करते हैं आपके डिपॉजिट को एक्सेप्ट करता है। कमर्शियल बैंक सीधा पब्लिक से डीलिंग करता है। नोट जारी करने की जिम्मेदारी किसकी? दो रुपए और उससे ऊपर के नोट आरबीआई जारी करता है। यूट्यूब पे भी लेक्चर पढ़े हैं बैंकिंग इकोनॉमी के, प्लस क्लास में भी पढ़ाए हैं, स्पेशल क्लास में भी पढ़े हुए हैं। बैंक रेट क्या होता है, कौन तय करेगा? आरबीआई तय करेगा बैंक रेट। आरबीआई के द्वारा लंबे समय के लिए दिया गया लोन बैंक को, उस पर जो आरबीआई ब्याज लगाएगा वो बैंक रेट है। शॉर्ट टर्म लोन है तो repo rate, long term loan है तो बैंक रेट। ठीक है, सीधा क्वेश्चन है।
2011 की जनगणना के अनुसार नेपाल से माइग्रेशन जो है उसका प्रतिशत, ये क्वेश्चन छोड़ने के लिए होते हैं, इनको इनके चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। ये वाले जो क्वेश्चन है ये छोड़ने के लिए ही आते हैं, उनको अटेम्प्ट करोगे नेपाल से कितना परसेंटेज माइग्रेशन है, फिर नेपाल क्यों याद रखो, फिर बांग्लादेश भी याद रखो, रोहिंग्या माइग्रेशन परसेंटेज भी याद रखो। ऐसे क्वेश्चन छोड़ने के लिए आते हैं। अगर वो सारे क्वेश्चन सिंपल कर देगा, कट ऑफ चली जाएगी ऊपर। जीएस ही अकेला एरिया है, SSC JE का पेपर हो चाहे सीजीएल का पेपर हो, जहां वो कट ऑफ को कंट्रोल करते हैं। अगर वो कुछ क्वेश्चन एब्सर्ड ना डालें, ऐसे क्वेश्चन को एब्सर्ड क्वेश्चन बोला जाता है। एब्सर्ड मतलब ये एग्जाम में बनाने के लिए नहीं है, छोड़ने के लिए है। पर यह बात तुमको समझ आएगी जब साल डेढ़ साल तैयारी कर लोगे, तब पता चलेगा कि कौन से क्वेश्चन पेपर में नहीं करने चाहिए, और बनाने वाला खुद पूरी कोशिश कर रहा है कि भाई ये क्वेश्चन ना बन पाए। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था कि सीजीएल में क्वेश्चन आया, नालंदा में किताबें जला दी गई थी, कितनी नंबर ऑफ बुक्स जलाई गई थी, वो जानबूझ के क्वेश्चन दिया जा रहा है कि कट ऑफ नीचे रहे। अब टेक्निकल में बच्चे बोल रहे हैं हम 100 में से 80 80 करके आए हैं, एप्टी रीजनिंग पूरा उड़ा देगा इंजीनियर। जीएस ही अकेला एरिया है जहां वो कट ऑफ को कंट्रोल कर रहे हैं, तो जो क्वेश्चन नहीं करना वो नहीं करना। उसके बाद भी 50 में से तुम्हें 30-35 क्वेश्चन नजर आ जाएंगे जो तुम्हारी कॉपी से बन जाते हैं। बार बार मैं इसी बात को बोल रहा हूँ। और ये तो पहले सेट की बात कर रहा हूँ मैं सिविल में, जहां बच्चे कह रहे थे पेपर बहुत टफ आया था, ये उस सेक्शन की बात कर रहा हूँ। बाकी सेट में तो काफी क्वेश्चन दिख रहे हैं। Speaker Om Birla inaugurated world tourism day में किसका इनॉग्रेशन किए थे? अगर यूट्यूब की क्लासें लगातार आपने की हैं या करंट वाले लेक्चर देखे हुए हैं, 21 का क्वेश्चन है ये, करंट मैंने 21 के लास्ट में ही पढ़ाया हुआ है, ईएस के लिए भी कराया हुआ था, यूट्यूब पे बहुत लेक्चर मिलेंगे, पर जो लगातार बच्चा एक साल से फॉलो कर रहा होगा उससे ये बनेगा। ये क्वेश्चन मैंने पिछले महीने में नहीं कराया है, मैं आपको बता रहा हूँ। प्रसाद स्कीम, स्वदेश दर्शन स्कीम, जिसमें कई सारे सर्किट बनाए गए हैं। अब स्वदेश दर्शन में कोई मेरा 19 का स्टूडेंट हो, 20 का स्टूडेंट हो, 21 का स्टूडेंट हो, 22 के मिड तक भी पढ़ाया हुआ है, प्रोग्राम पुराना है ये स्वदेश दर्शन वाला। तो प्रसाद स्कीम, स्वदेश दर्शन, स्वदेश दर्शन तो बहुत पुरानी स्कीम है, प्रसाद भी पुरानी स्कीम है। ओम बिरला उस समय तो शायद स्पीकर थे भी नहीं जबकि स्कीम है ये। ऑफलाइन बैच जब मैं पढ़ाता था स्वदेश दर्शन स्कीम तब भी कराता था मैं, ओम बिरला स्पीकर उस समय नहीं बने थे। तो प्रसाद स्कीम और स्वदेश दर्शन दोनों टूरिज्म वाली हैं, तो ये दोनों तो वैसे इसका पार्ट नहीं है। दो ऑप्शन में गड़बड़ हो सकती थी, निधि और ये फोर में। पहला दूसरा मेरा पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है, निधि 2.0 और साथी, इन दो प्रोग्राम में कंफ्यूजन हो सकता था। अभी जल्दी की स्कीम है निधि 2.0, किसी एक क्लास में डिस्कस हुआ है ये निधि 2.0, किसी एक क्लास में कराया है मैंने, यूट्यूब पे शायद नहीं हुआ है, प्लस क्लास में शायद हुआ है ये निधि 2.0 स्कीम। अभी जल्दी का प्रोग्राम है, ज़्यादा पुराना नहीं है, मतलब ये साल भर के अंदर की स्कीम है। प्रसाद और स्वदेश दर्शन काफ़ी पुराने प्रोग्राम है दोनों। तो निधि प्रोग्राम जल्दी का है, किसी एक क्लास में हुआ था डिस्कस, तो वो बच्चों से बना होगा, बाकियों से नहीं बना होगा। प्रसाद और स्वदेश दर्शन ये ज़्यादातर बच्चों को पता है कि पुराने प्रोग्राम में। ओम बिरला, क्योंकि हिंट दो तीन है इसमें, ओम बिरला ने इनॉग्रेट किया तो 1 और 2 तो नहीं है, 3 और 4 में तब भी कंफ्यूजन हो सकती थी, तो ये भी क्वेश्चन बनाना डिफिकल्ट था, मतलब मुश्किल होता बनाने में।
ये नहीं बनेगा। नर्तनालय नृत्य विद्यालय की स्थापना किसने की थी, ये नहीं बनेगा। गुरु बिपिन सिंह, ये बनेगा भी नहीं, रेयरली कोई बना पाया होगा, नहीं तो छोड़ देते, कोई फर्क नहीं पड़ता, और औरों से भी नहीं बनता। एल नीनो से क्या नहीं होता, एल नीनो अच्छी तरह से पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है। पेरू के कोस्ट पर हर तीन से सात साल में ओशियन की वार्मिंग होती है। एनवायरनमेंट में डिटेल में बात हो रखी है इसके ऊपर, जो हमारे मानसून पर इफेक्ट डालता है। एल नीनो ला नीना दोनों पढ़ाए हुए क्वेश्चन है ये, क्लियर है। एल नीनो ला नीना ये दोनों पढ़ाए हुए क्वेश्चन है। लैटिन भाषा का शब्द है एल नीनो और ला नीना। तो पेरू के कोस्ट पर हर तीन से सात साल में ओशियन की वार्मिंग होने लगती है, पैसिफिक ओशियन की। अब उस वार्मिंग का जो प्रभाव है वो हवा की दिशा को अफेक्ट करता है, जिससे हमारा मानसून भी कमजोर हो जाता है। एल नीनो हर तीन से सात साल में देखने को मिलता है, कभी चौथे साल कभी पांचवें साल। जो पेरू के कोस्ट पर साउथ अमेरिका में <clears throat> पैसिफिक ओशियन में वार्मिंग होने लगती है, जिसका प्रभाव हमारे मानसून पर भी पड़ता है। फिर मैंने एक कंसेप्ट और बताया था वहां पर कि एल नीनो बना हो और तो भी हमारा मानसून कमजोर ना पड़े, क्या ऐसी कोई व्यवस्था है? अगर उस समय पॉजिटिव इंडियन ओशियन डाइपोल बन गया हो इंडियन ओशियन में, पेरू के कोस्ट पर एल नीनो हुआ हो और इंडियन ओशियन में इंडिया के आसपास पॉजिटिव इंडियन ओशियन डाइपोल का फॉर्मेशन अगर हुआ हो, तो वो एल नीनो के प्रभाव को नलीफाई कर देता है और हमारा मानसून ठीक रहता है। पॉजिटिव इंडियन ओशियन डाइपोल का क्या मतलब है? इंडियन ओशियन की दो ब्रांचेज हैं, एक है अरेबियन सी और एक है Bay of Bengal Sea. Arabian Sea average से ज्यादा वार्म हो जाए और बे ऑफ बंगाल एवरेज से कोल्ड हो जाए, अरेबियन सी एवरेज से ज्यादा गर्म और बे ऑफ बंगाल एवरेज से ज्यादा कोल्ड, जो एवरेज टेम्परेचर हर साल रहते हैं उसकी तुलना में, तब वो एल नीनो के प्रभाव को नलीफाई कर देगा। इन्वायरमेंट अगर जिसने पढ़ रखा है सबको बताया वो क्वेश्चन है ये। तो एल नीनो क्या नहीं कराता, ये ओशियन की तरफ फिनोमेना बन रहा है। तो अब ये बताओ, ओशियन में जब हीटिंग होगी तो एक्वेटिक लाइफ जो है, सी वाटर या एक्वेटिक लाइफ या टेम्परेचर, यही चीजें प्रभावित हो रही हैं। और वहां हमने ये भी बताया था कि कोरल रीफ जो घट रहे हैं उनके कम होने के कारणों में एक कारण एल नीनो है। जब कोरल को नुकसान पहुंचा रहा है तो मछलियों को भी नुकसान पहुंचा रहा है। एक्वेटिक बायोडाइवर्सिटी के लिए हार्मफुल है ये फिनोमेना, क्योंकि जो ये हीटिंग हो रही है टेम्परेचर को बदल रही है, तो प्रजातियां उस एरिया में खत्म होने लगेंगी। पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है। प्लैंकटॉन एक्वेटिक चीज है तो प्लैंकटॉन में कमी आ जाएगी, बिल्कुल ठीक। मछलियों में भी कमी आएगी, ये भी ठीक है। सी वाटर का जो इवापोरेशन है वो साइकिल बदल जाएगा, उसमें चेंज आ जाएगा, करेक्ट है। एटमॉस्फेयर का जो विंड सर्कुलेशन है, मैंने बताया विंड सर्कुलेशन इतना बदलता है कि अपने मानसून तक पे प्रभाव आता है, और पेरू के कोस्ट पे बन रहा है तो ट्रॉपिकल एरिया की बात हो रही है। तीनों के तीनों क्वेश्चन पढ़े हुए हैं ये।
अब अगर ये क्वेश्चन नहीं बनेगा तो फिर बात नहीं बनेगी भाई, ये क्वेश्चन सीधा सीधा क्वेश्चन है। एल नीनो का क्या प्रभाव नहीं है, सॉइल इरोजन में कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा, सीधा सीधा सॉइल इरोजन नहीं करा रहा है ये, क्योंकि ये ओशियन के ऊपर, ओशियन में ये चीज बन रही है, ओशियन के अंदर हीटिंग हो रही है, तो ओशियन में जो लाइफ रहेगी उसको दिक्कत करेगा, ओशियन का जो वाटर इवापोरेशन हो रहा है उसको दिक्कत करेगा, हमारे मानसून तक को प्रभावित करेगा, मतलब विंड को भी अफेक्ट कर रहा है। ये क्वेश्चन बनना चाहिए था, सबसे होना चाहिए था ये। दिक्कत क्या है, अब मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन थे, अब उस दिन कई लोगों को याद ही नहीं था कि सर क्या पेपर में आया था। कुछ फेक आईडी वाले थे, सर जीएस बहुत टफ बना, जीएस बना ही नहीं, और सिविल के पहले दिन पहले सेट में बहुत टफ आया है। जरा देखना ये poverty and un-British rule in India, ये पैर से टिक कर सकते थे क्वेश्चन। ऐसा हुआ नहीं है कि किसी क्लास में टेस्ट सीरीज में ना कराया हो क्वेश्चन ये, और बोला भी था हर पेपर में आज तक का आया हुआ क्वेश्चन है। किस सिद्धांत पर आधारित थी ये किताब, बताओ जरा, एक लाइन और आगे बताओ। Poverty and un British rule in India, Dada Bhai Naoroji की लिखी हुई किताब, इसका प्रिंसिपल क्या था, किस सिद्धांत पर थी? ड्रेन ऑफ वेल्थ के सिद्धांत पर थी। बताया था कि अंग्रेज जो है एक तरफा लूट मचाए हुए हैं भारत से, भारत को बदले में कुछ नहीं मिल रहा है, यूनिडायरेक्शनल एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है इंडिया का, इकोनॉमिक ड्रेन हो रहा है, तो ड्रेन ऑफ वेल्थ के सिद्धांत पर थी। ये बोलो भाई, लाइफ साइंस का क्वेश्चन है। इतने बेवकूफ हैं, एक कह रहा है सर सेल वॉल तो आया था पर उसमें सेल्यूलोज नहीं दिया था। उस दिन मैं पूछ रहा था क्वेश्चन क्या था, सर सेल वॉल आया था पर सेल्यूलोज मेंशन नहीं था, प्लांट के बारे में बात थी पर सेल्यूलोज नहीं लिखा था। देखना क्वेश्चन ये है, सिविल की पहले शिफ्ट की पहले दिन की बात कर रहा हूं मैं, जब उस दिन लाइव थे। सेल वॉल ऑफ सेल्यूलोज किसमें बनी होती है भाई? ये पैड से टिक करने वाला क्वेश्चन है, इसमें क्या दिमाग लगाओगे? तुम्हें डी डेस्मोसोम ना पता हो, नहीं पता छोड़ो उसको, तुम ये बताओ सेल्यूलोज प्लांट सेल है कि नहीं? पहले का डी, कितने ऑप्शन में पहले का डी दिख रहा है? पहले में और तीसरे में। और काइटिन की सेल वॉल जो बनी होती है, बीएम शब्द बताया था कि बैक्टीरिया की सेल वॉल म्यूरिन की बनी होती है, काइटिन वाली फंगस में है। तो चार का जो है ए होना चाहिए, ये देखो ये रहा, दो ऑप्शन पकड़ में सीधे आ गए। सेल वॉल सेल्यूलोज का प्लांट में होता है और काइटिन की बनी सेल वॉल फंगस में होती है। उठा के देखो लाइफ साइंस, जब प्लांट और एनिमल सेल का अंतर बताया उसमें लिखवाया है कि नहीं, सेकंड चैप्टर में सातवां आठवां पेज होगा लाइफ साइंस का, चैप्टर टू सातवां या आठवां पेज देखो, जहां प्लांट सेल एनिमल सेल का अंतर बताया हुआ है कि किसमें क्या चीजें होती हैं क्या नहीं होती हैं। एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होता है, और ये भी बताया हुआ है कि सेल्यूलोज, काइटिन और बैक्टीरिया की सेल वॉल होती है म्यूरिन की बनी। तो वहां पे हमने ये बताया हुआ था कि भाई पॉलीसैकेराइड्स के नाम है ये, वहां ये बताया था कि पॉलीसैकेराइड के नाम है।
अब म्यूरिन को इसने सीधे म्यूरिन ना लिख के पेप्टिडोग्लाइकन शब्द लिख दिया है, कुछ अलग ही शब्द लिख दिया है इसने पेप्टिडोग्लाइकन करके। और एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होती, तो तीन तो ऑप्शन सेल वॉल के लिखे हैं, क्या नहीं बनेगा तुमसे इसमें? तीन में तो सेल वॉल लिखा है, अगर तुम्हें तब भी याद नहीं आ रहा, रिकॉल नहीं कर पा रहे थे, तो भी एनिमल सेल में तो सेल वॉल होना नहीं चाहिए, तो सी का तो वन थ्री फोर वैसे ही नहीं हो सकता, सी वाले में वन थ्री फोर तो वैसे ही नहीं लगा सकते क्योंकि एनिमल सेल में सेल वॉल एब्सेंट होती है, किसी भी तरह से क्वेश्चन बन जाता है। ये सारे पेपर कराऊंगा मैं, आज शाम में भी सेशन रखूंगा एक, तुम चिंता ना करो, जो नौ सेट हुए सब में कराऊंगा मैं। अरुबाथू मूवर, ये मेरा पढ़ाया हुआ नहीं है, पर नाम से ये पता लग रहा है कि साउथ का कहीं है ये, इतना कॉमन सेंस लगाना चाहिए था। अरुबाथू, ये नाम साउथ का नहीं फील हो रहा आपको? गुजरात में इस तरह के नाम यूज होते हैं क्या? अरुबातू, थड्डे कड, रंगन थिट्टू, इस तरह के अगर नाम बोलूं तो आपको नहीं पता लग रहा कि ये, और ऑप्शन भी जानबूझ के बनाए हैं इसने। अगर ये यहाँ ऑप्शन में तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक लिख देता, एक से भी नहीं बनता क्वेश्चन। पर थोड़ा सा भी समझ वाला बच्चा होगा, जैसे नाम अजीब अजीब भरतनाट्यम, इस तरह के शब्द जो यूज होते हैं तो देख के पता चल रहा है साउथ में कहीं होना चाहिए। क्वेश्चन टफ तब हो जाता जब यहां पर लिखा होता तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल। अब तुम मुझे बताओ अरुबाथू, अरुबाथू शब्द गुजरात में सुनते हो क्या आप इस तरह का, या ये हिमाचल में इस तरह के वर्ड यूज होते हैं? साउथ का नाम है ये पता लग रहा है। अरुबाथू मूवर, ये नाम पढ़ के हमें लग रहा है साउथ का नाम है कहीं। रिस्क लेना था, तमिलनाडु टिक कर सकते थे, क्योंकि जानबूझ के तमिलनाडु के साथ इन्होंने कर्नाटक केरल नहीं दिया ऑप्शन में। अगर ये कर्नाटक केरल डाल देते क्वेश्चन नहीं बनता। और अरुबाथू मूवर ये क्वेश्चन एग्जाम में आता भी नहीं है, कोई कॉमन क्वेश्चन नहीं कि बहुत एग्जाम में आया हो, क्लास में हुआ हो, किसी ने भी नहीं पढ़ाया होगा अरुबाथू मूवर। तुम ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं पढ़े हो तो मुझे बता दो कहीं ये क्वेश्चन कराया गया हो, पर ये क्वेश्चन जानबूझ के दिया गया है कि नाम से पता चल रहा है साउथ का है। टफ क्वेश्चन कब बन जाता, बनाने वाले को पता है कि तुमसे क्वेश्चन कब बनेगा। अगर वो कर्नाटक केरल डाल देता ये क्वेश्चन नहीं बनता। जो सॉल्व कर रहे हैं, जो पेपर होने के बाद लोग बता रहे हैं, वो भी ना बना पाते। ये किसी को याद नहीं होगा ना किसी ने पढ़ा होगा ये, और पढ़ा भी होगा तो याद नहीं होगा क्योंकि एग्जाम में कोई फ्रिक्वेंटली नहीं आता क्वेश्चन ये। अब बारह साल तो मुझे पढ़ाते होगे, बारह साल में मैं ही नहीं देख रहा हूँ, इक्का दुक्का कभी आया होगा कहीं गलती से। तो जो नहीं करना वो भी तो पता होना चाहिए। एक स्टैंडर्ड टेम्परेचर कुछ पूछा है, स्केल स्केल डिग्री सेंटीग्रेड का, तो जीएस में हमारा एरिया तो नहीं है ये वाला। बांग्लादेश की पंद्रह से चौसठ साल की उम्र में पॉपुलेशन बताओ, इस तरह के क्वेश्चन नहीं याद रहेंगे। प्रोपेन का दूसरा नाम किससे नहीं बनेगा भाई बताओ? Methane, ethane, propane, butane, chemical name नहीं बता पाओगे इसका, डायरेक्ट क्वेश्चन है।
ये क्वेश्चन देखो क्लास में पढ़ाया हुआ है कि नहीं। पैथोजन को किल करने के लिए 1860 में एक एक्सपेरिमेंट था, फूड वगैरह या मिल्क को मान लो, फूड या मिल्क वगैरह में माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने के लिए क्या तरीका था। लुइस पाश्चर लाइफ साइंस में तीसरे पेज पर ही लिखा हुआ है कि उसने एक्सपेरिमेंट किया था पाश्चराइजेशन का। पाश्चराइज मिल्क को हम सीधा इंटेक भी कर लें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। फूड प्रोसेसिंग मेथड जो 1860 में डिस्कस, डिस्कवर हुआ था, हीट ट्रीटमेंट लिख भी रहा है साफ साफ कि हीट ट्रीटमेंट करके, और मैंने कॉपी में लिखवाया हुआ है कि 70 डिग्री पे उसने मिल्क को बॉईल किया था, 4 डिग्री पे कूलिंग कर दिया था। गुड़ी पड़वा तो फेमस है, गुड़ी पड़वा लोग पता है लगभग आंसर कर देंगे सब, गुड़ी पड़वा आंसर कर देंगे, वो कॉमन है, पता है लोगों को लगभग। तो ये बताया भी था कि लुइस पाश्चर ने एक्सपेरिमेंट किया था, हीटिंग से ही तो किया था पाश्चराइजेशन, 70 डिग्री पे मिल्क को बॉईल किया था, 4 डिग्री पे कूलिंग कर लिया था, क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म उस रेंज में ग्रो नहीं कर पाएंगे, उस रेंज में माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो नहीं कर पाता। सीधा सीधा क्वेश्चन है। फर्मेंटेशन कहाँ माइक्रो ऑर्गेनिज्म किल कर रहा है? शुगर से अल्कोहल कन्वर्जन में थोड़ी बताया था माइक्रो ऑर्गेनिज्म किल करने वाला। A specialized population of macrophages central nervous system में, ये नहीं पढ़ाया मैंने, बायो पढ़ाया पर बायो में पढ़ाया वो क्वेश्चन नहीं है मेरा, 26 नंबर नहीं पढ़ाया। ये बोलना जरा, 50 बार डिस्कस हुआ है ये क्वेश्चन कम से कम। फंडामेंटल राइट नेशनल इमरजेंसी में कौन सस्पेंड कर देता है, किसके आदेश से लगती है इमरजेंसी, बोलो। ये क्वेश्चन नहीं बने तो खिड़की से उठा के बाहर फेंक देना चाहिए तुम्हें। Who can suspend the right to move to any court for the fundamental right जब सस्पेंड हो जाते हैं नेशनल इमरजेंसी में, उसमें से भी 20 और 21 सस्पेंड नहीं होता कभी। 1 करोड़ बार पढ़ रखे हो क्वेश्चन कि 20 और 21 सस्पेंड कभी नहीं होगा। किसको अधिकार है इमरजेंसी? राष्ट्रपति ही अनाउंस करता है, राष्ट्रपति के सिग्नेचर से लगता है, वही सस्पेंड करता है। ये क्वेश्चन भी कराया है, थ्योरी में भी ध्यान से पढ़ाया था ये, कई बार टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन पुराने पेपर करवा रहा था तब भी क्वेश्चन आया था ये। शाम को 7 बजे भी सेशन रखा है मैंने इसीलिए। यंग बंगाल मूवमेंट ये मुझे पढ़ाना चाहिए था, ये मेरा पढ़ाया हुआ क्वेश्चन नहीं है, पर अब ये क्वेश्चन देख रहा हूँ तब मुझे रिकॉल हो रहा है कि ये मैंने कराया नहीं हिस्ट्री में, कराना चाहिए था मुझे क्वेश्चन, ये, ये क्वेश्चन बनता आपसे, पर इसको मैंने पढ़ाया नहीं है। मैं क्लियर कट आपको बताऊं, young Bengal movement question history में आया हुआ है कई बार, पर ये मैं ही स्किप कर गया, हिस्ट्री में मुझे ये लिखवाना चाहिए था, ये नहीं कराया मैंने।
इंडस की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी चेनाब। अब जरा देखना, ये क्वेश्चन नहीं बनेगा क्या आपसे? चेनाब सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है इंडस की, दो स्ट्रीम, दो झरनों से निकलती है हिमाचल में, दोनों के नाम लिखवाए हुए हैं, चंद्र एंड भागा। और सबसे बड़ा रेलवे ब्रिज भी बनाया गया है यहाँ पर। तो इंडस की ट्रिब्यूटरी चेनाब, इसका वैदिक नेम अस्किनी, ओरिजिन हिमाचल प्रदेश, दो झरने हैं चंद्र और भागा स्ट्रीम, वहां से निकलती है। बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है ज्योग्राफी का। कोई कह रहा है सर ज्योग्राफी तो पेपर में दिखा ही नहीं, ज्योग्राफी ज्योग्राफी के चार पांच क्वेश्चन नजर आ गए अभी तक। पर गलती आपकी भी नहीं है, आपको टेक्निकल भी पढ़ना है, नॉन टेक भी पढ़ना है। चेपकली कह रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं सर, नहीं कराया है। रेगुलर क्लास का बच्चा है इसमें कोई? रुको, मैं ज्योग्राफी का आपको पेज नंबर बोल देता हूं। नोट्स तो दे रखे हैं ना, कि नोट्स भी नहीं दिए हैं? और जो कह रहा नहीं कराया है उसकी फोटो भी नहीं है और नाम भी फर्जी लिखा हुआ है। हम्म, और सक फोटो अपनी बनाया है तो अजीब सी फोटो है, पीले रंग की, पीले रंग का मुंह है, हरे रंग की जीभ है। और ये ऐसा नहीं कि मैंने ज्योग्राफी किसी ने भी पढ़ाया होगा, सबने कराया होगा, ये ऐसा क्वेश्चन नहीं है। अब इंडस रिवर पढ़ाओगे और इंडस की ट्रिब्यूटरी नहीं कराओगे, मैप नहीं बताओगे, रिवर का ओरिजिन नहीं बताओगे, मतलब एक्सपोज भी हो रहा है तो सीधे सीधे हो रहा हो कि फेक आईडी है, बिल्कुल सीधा सीधा दिख रहा है कि फेक आईडी। पेज नंबर बताऊं मैं कहां पर दिया है क्वेश्चन? टेलीग्राम पे नोट्स पढ़े हैं ज्योग्राफी की, थोड़ी मेहनत करवाओगे बस तुम, नहीं थोड़ी और बेइज्जती तुम्हारी हो जाए, तुम कह रहे हो नहीं कराया है। ज्योग्राफी के नोट से पेज नंबर के साथ बताएं तब तुम्हें समझ आएगा। पीडीएफ ओपन हो रही है, चलो बता रहा हूं मैं इसको। Chandrabhaga stream, drainage system chapter पे जाओ, पेज नंबर 16, ज्योग्राफी की पीडीएफ है, पेज नंबर 16। अगर जूम हो सकता है तो जूम करके दिखा दो उसमें। ये देखो, ये कॉपी है, ये कॉपी है, इसमें कैमरे में देखो आ जाए तो आ गया होगा। ये नोट्स हैं। अब शर्म के मारे चुल्लू भर पानी में डूब मरो जाके, शर्म के मारे चुल्लू भर पानी में डूब मरो, जो फर्जी आईडी वाले हैं, यही करो जीवन भर। चिनाब, वैदिक name Asikni, origin Chandrabhaga stream, Lahaul Spiti area, Himachal Pradesh. तुम्हारे क्लास नोट्स हैं, टेलीग्राम पे भी दिए हुए हैं। किससे कह रहे हो सोच समझ के कमेंट किया करो। जो, जो, जो क्वेश्चन नहीं कराए हैं मैं डायरेक्ट आपसे कह रहा हूँ मैंने नहीं कराए हैं, पर जो कॉपी की लाइनें हैं अपनी गलती मानो, नहीं तो इस साल नहीं हर साल दिक्कत होगी, सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। ऐसे फेक आईडी बना के कब तक फर्जी तनख्वाह लेके काम चलेगा? तनख्वाह जो फेक आईडी बनवाया है उससे ले लो, पढ़ाई यहाँ कर लो ताकि सेलेक्ट हो जाओ, जीवन भर ये काम ना करना पड़े तुमको। तनख्वाह वहां से ले लो, पढ़ाई यहाँ कर लो ताकि सेलेक्ट हो जाओ। सर का क्या है, सर तो बैच कंप्लीट कराएंगे, हर साल पढ़ा रहे हैं, इस साल भी पढ़ाएंगे। जीवन तो तुम्हारा भाई दिक्कत में है कि आगे क्या होगा, ऐसे टाइम पास करना है तो यही कर लो। सबसे वैल्यूएबल चीज लाइफ में कुछ है, फेक आईडी वाले को ही बता रहा हूँ, टाइम है। टाइम एक बार गवा दोगे तो फिर आगे आपको फेक आईडी वाला भी काम नहीं मिलेगा, ये भी चीज़ तुम्हारे कंट्रोल से बाहर निकल जाएगी, ये भी काम नहीं चल पाएगा। इस समय की वैल्यू समझो और पढ़ लो, नहीं तो सर तो पढ़ाएंगे, क्वेश्चन फिर आएंगे, फिर तुम वही गलती करोगे। अगला देखो, मिलिंद पान्हो ग्रीक रूलर था जिसका नाम था मिलिंद। एक मॉन्क नागसेन के साथ इनके क्वेश्चन आंसर सेशन हुए थे। बोलो भाई, मिलिंद पान्हो एक बुक थी, पढ़ाया कि नहीं हिस्ट्री में? अच्छा है फेक आईडी वाले भी एक्सपोज हो जाएं। अब 30 नंबर क्वेश्चन तक पहुंच चुके हैं और कितने क्वेश्चन बता चुका हूं मैं अभी तक। जो लोग कह रहे थे सर 2 क्वेश्चन आए थे, कोई कह रहा 3 क्वेश्चन आए थे, कितने तो अभी हो गए, और इतना करके चले आते तो भी जीएस अच्छा स्कोर होता। मिलिंद पान्हो मिनेंदर राजा था ग्रीक, जिसको यहाँ मिलिंद बोल देते थे, और नागसेन मोंग के साथ क्वेश्चन आंसर सेशन हुए थे। उसी क्वेश्चन और आंसर का संकलन, उसी क्वेश्चन आंसर का जो जिक्र है एक किताब में मिलता है, उस किताब का नाम मिलिंद पान्हो और उसी नागसेन मोंग के द्वारा लिखी गई थी। मिलिंद पान्हो किताब है जिसमें राजा मिनेंदर, जिसको यहाँ मिलिंद बोलते थे, ग्रीक रूलर था, और नागसेन मोंग के साथ संवाद था, उनके मिलिंद के क्वेश्चन और नागसेन के जवाब, और नागसेन के ही द्वारा ये जिक्र मिलता है मिलिंद पान्हो किताब में। ठीक है, अगले पॉइंट पर चलें।
टेलीग्राफ की खोज किसने की थी? ये क्वेश्चन बन सकता था। टेलीग्राफ की खोज किसने की थी? ये जीके में शायद नए वाले नोट्स में नहीं कराया था मैंने। इन्वेंशन इन्वेंटर बताए थे पर नए वाले में नहीं, पिछले साल के नोट्स में शायद होगा। टेलीग्राफ पहले भी क्वेश्चन आया हुआ है, अभी मुझे खुद ध्यान नहीं कि टेलीग्राफ वाला मैंने कराया कि नहीं। ये नहीं पढ़ाया, गबरो अबरो नहीं पढ़ाया। ये है what is a coarse grain dark colour intrusive igneous rock, ये बलास्ट वाला सिविल इविल में पढ़ा होगा आपने, ये जीएस में नहीं कराया, ये गबरू अबरू जो लिखा है सिविल में पढ़ा हो तो पढ़ा हुआ आपने। एनसीटी बताना जरा, दिल्ली में जो हेड होता है कौन होता है वो? दिल्ली एक यूटी है, स्टेट नहीं है। दिल्ली एक यूटी है, स्टेट नहीं है, तो यूटी को कौन चलाते हैं? कहीं कहीं इसको लेफ्टिनेंट गवर्नर बोलते हैं पोस्ट को, कहीं कहीं इसको एडमिनिस्ट्रेटर बोलते हैं चंडीगढ़ वगैरह में। तो एलजी, इसमें क्या नहीं समझ आया था भाई? यूटी को चीफ मिनिस्टर चलाता है क्या? दो ही स्टेट के एग्जाम्पल दिए थे और कॉपी में देखो पॉलिटी में लिखा है कि नहीं। चेपकली वाली जो आईडी है बोलो भाई, नहीं कराया था? फिर एक और कॉपी दिखाई जाए तुम्हें, तुम्हारे लिए सेशन रखा है ये। एनसीटी दिल्ली, दिल्ली यूनियन टेरिटरी है, दो दो यूटी ऐसे हैं दिल्ली और पौंडीचेरी, जहां सीएम और एलजी दोनों होते हैं। पावर का क्लियर बंटवारा नहीं है, आए दिन कंफ्लिक्ट होते हैं आपस में, ये भी कहानी बताई थी। और एलजी चलाता है, जो मेन हेड होता है एलजी होता है। जैसे सीएम क्या कहते हैं दिल्ली में, पुलिस मेरे कंट्रोल में नहीं है, तो यूनियन टेरिटरी का मतलब ही है केंद्र शासित प्रदेश, प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है एलजी को। तो दिल्ली में कौन चलाएगा? एलजी चलाएगा सिस्टम को, और कुछ विभाग सीएम के पास है, शिक्षा, स्वास्थ्य, कुछ विभाग सीएम देखता है। डायरेक्ट क्वेश्चन था। इंडियन नेशनल का पहला सेशन, अब ये लिखा ही नहीं है इंडियन नेशनल क्या, क्वेश्चन ही गलत है ये। क्या कह रहा है? Identify the place where first rural session of Indian National, India National, ये क्या चीज है ये बताओ। इंडियन नेशनल क्या, कांग्रेस कह रहा हो कि क्या कह रहे हो? क्वेश्चन ही गलत है ये, पूरा लिखा ही नहीं है। आप कांग्रेस नहीं लिखोगे, हम कांग्रेस कैसे समझ जाएंगे? ये क्वेश्चन में गलती है। इंडिया नेशनल आगे नहीं लिख रहा है, क्या बोल रहा है, गलती है क्वेश्चन में। नेशनल प्लानिंग कमेटी पढ़ाया क्वेश्चन 1938, हरिपुरा सेशन, त्रिपुरी सेशन, ये सब पढ़ा रखे हैं। नेशनल प्लानिंग कमेटी बनी थी, नेहरू को अध्यक्ष बनाया गया था, हिस्ट्री में पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है ये। National planning committee Subhash Chandra Bose, ये 1938 सेशन, नेहरू को बनाया गया था चेयरपर्सन। मोतीलाल नेहरू तो उस समय थे भी नहीं, गांधी जी आंसर हो नहीं सकते।
कौन सा एनिमल है have more neck vertebrate than many other animal? ये आंसर नहीं कर पाओगे, इसमें दिक्कत आएगी, ये क्वेश्चन नहीं बनता, और आपसे नहीं बहुत लोगों से नहीं बनता। Which of the following is a trans ocean sea floor, Eurasia basin को अलग कर रहा है, ये भी क्वेश्चन नहीं बनता। वर्ल्ड में इतनी सारी चीजें कहाँ कहाँ बन रही, सब आंसर नहीं याद, याद कर सकते, छोड़ देते कोई दिक्कत नहीं था। महात्मा गांधी नरेगा 24 फरवरी 2022 को ट्रांसपेरेंसी अकाउंटेबिलिटी के लिए किसको बनाया गया है, ये भी छोड़ने वाला क्वेश्चन है। सहनाई प्लेयर जरा बताना, भारत रत्न बिस्मिल्लाह खान को कब मिला था, लिखाया है कि नहीं? पूरा पूरा चार्ट पढ़ा रखा है, और ये भी कहा था कि लता मंगेशकर वाला भी इंपॉर्टेंट है, और ये सब इंपॉर्टेंट प्लेयर में टिक कराया हुआ है। भारत रत्न किसको किस क्षेत्र में मिला था और पूरी पूरी लिस्ट याद कराई है, जो जो इंपॉर्टेंट पर्सन थे लिखवाए हुए हैं। शहनाई वादक थे बनारस के 2001, लता मंगेशकर का भी लिखवाया हुआ था, एपीजे अब्दुल कलाम का लिखवाया हुआ है, कितने राष्ट्रपति कितने प्रधानमंत्री को मिला ये बताया हुआ है। एक कह रहा है सर अवार्ड से क्वेश्चन ज़्यादा नहीं मिले, भारत रत्न सीधा क्वेश्चन है बिस्मिल्लाह खान। अब याद नहीं रख पाओगे ईयर वो अलग बात है, पर कराया हुआ है क्लास के अंदर। ये बताना जरा, पॉपुलेशन डेंसिटी 2011 की जनगणना पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया भाई? ज्योग्राफी में जनगणना पढ़ाई थी, पॉपुलेशन डेंसिटी बोलो। राजू यादव टेक्निकल के कारण याद नहीं आया तो मेरी गलती तो नहीं है भाई जीएस पढ़ाने में, जो क्लास में कराया है क्वेश्चन है कि नहीं? मैं तो बार बार इस बात को कह रहा हूं कि बच्चे जो हैं उनके लिए टफ होती है चीज़ें, टेक्निकल नॉन टेक्निकल दोनों याद रखना, पर आपकी क्लास से है कि नहीं, टीचर की जो जिम्मेदारी थी टीचर ने वो पूरी की है कि नहीं। सबसे ज़्यादा बच्चों के जो कमेंट थे वो सिविल पहली शिफ्ट को लेकर कमेंट थे, और ज़्यादा क्वेश्चन इसमें बन रहे हैं। आप सामने देखो यार क्वेश्चन है कि नहीं है। ज्योग्राफी में सेंसस 2011 में लिखवाया हुआ है 382 पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर, हमने तो बल्कि इससे भी ज़्यादा लिखवा रखा है। स्टेट वाइज डेंसिटी कहाँ है, कहाँ कम कहाँ ज़्यादा। पुराने क्वेश्चन जो करवाए थे उसमें भी क्वेश्चन डेंसिटी का आया हुआ था, स्टेट वाइज अरेंज करना था, और सेंसस तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। अब ये चक्कर क्या है ना, कुछ क्वेश्चन जो है वो इंग्लिश में नहीं अवेलेबल है। एक बर्तन लंबे समय तक नम हवा के संपर्क में रहता है, यह एक धुंधले हरे रंग की कोटिंग प्राप्त करता है। किसको नहीं पता तांबे में ऐसा होता है, हरे रंग की कोटिंग हो जाती है उसके अंदर, सब जान रहे हैं कि उसमें हरे रंग की कोटिंग होती है। तांबे के बर्तन रखे रह जाएं कई दिन तो उसमें ग्रीन ग्रीन ऊपर दिखने लग जाता है, उसमें कोरोजन का इफेक्ट होता है वो।
भाई लोहे पे रेड कलर का लगता है जंग, सबको पता है। गोल्ड में ऐसा होता नहीं, तांबे में पड़ता है, ग्रीन कलर कोटिंग जो आती है तांबे में। या कभी सनग्लासेस वगैरह खरीदोगे जो रेबैन वेबैन के जो होते हैं, उसे पीछे की तरफ देखना, जो उसका हैंडल होता है ये, उस पर ग्रीन स्पॉट्स आ जाते हैं कई बार। तो ये भी क्वेश्चन बन सकता था, भाई गोल्ड में होता नहीं, लोहे में ऐसा होता नहीं। फॉस्फोरस दिखता है व्हाइट, तो फॉस्फोरस तो वैसे भी ज़्यादातर पाउडर फॉर्म में अवेलेबल है। जैसे आपकी हड्डियां कैल्शियम फॉस्फेट की बनी हैं, हड्डियां कैल्शियम फॉस्फेट की बनी हैं, तो आप उसे बाहर छोड़ दोगे तो ग्रीन कोटिंग थोड़ी पड़ेगी उसके ऊपर। हिमालय इंडिया के क्लाइमेट के लिए क्यों जरूरी है, बोलो भाई? हिमालय का क्या इंपॉर्टेंस है इंडिया के लिए ज्योग्राफी में? और मैंने नहीं, सबने पढ़ाया होगा, किसी ने भी ज्योग्राफी पढ़ाई होगी जरूर पढ़ाया। हिमालय का सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंस है वो मैं आपको बताऊं, यहाँ तो इसने वो स्टेटमेंट नहीं लिखा। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस हिमालय का ये है कि जो पोलर विंड इंडिया में आती हैं, Siberian wind, polar wind, cold wind, उनको इंडिया में आने से रोकता है। पोलर विंड को इंडिया में आने से रोकता है। अगर हिमालय नहीं होता तो हमारा टेम्परेचर माइनस में होता। एक फायदा तो ये है हिमालय का। दूसरा, मानसून वगैरह में भी रोल प्ले कर रहा है। दक्षिण पश्चिम मानसून पवनों को जब वो हिमालय की तरफ जाती हैं तो वही उसी कारण वो इंडिया में बनी हुई हैं। हिमालय नहीं होता तो वो विंड और आगे निकल जाती। जैसे मैंने आपको अरावली बताया था कि दक्षिण पश्चिमी मानसून जब आता है, साउथ वेस्ट मानसून जब आता है, राजस्थान में बारिश क्यों नहीं करा पाता? क्योंकि अरावली की हाइट कम है और अरावली तिरछा है, वो विंड को रोक नहीं पाता। और जो हवा राजस्थान में बारिश करानी चाहिए थी वो आगे जाके हिमाचल में बारिश करा रही है। तो हिमाचल हिमालय का पार्ट है, हिमालय ऊंचे माउंटेन है, उन हवाओं को रोक पा रहे हैं। अगर उनकी भी हाइट कम होती या वो नहीं होते तो साउथ वेस्ट मानसून और आगे निकल जाता। यही एग्जाम्पल दिया था कि राजस्थान में डेजर्ट बनने का एक कारण ये भी है कि अरावली की हाइट कम है और वो तिरछा है, विंड को रोक नहीं पाता, तो जो हवाएं उसको वहां आनी चाहिए थी बारिश कराने के लिए, वो उसको छोड़कर आगे हिमाचल तक चली जाती है, क्योंकि हिमालय है, उसकी हाइट ज्यादा है, वो इन हवाओं को रोकता है, उस एरिया में बारिश कराता है। ये पूरी कहानी बताई हुई है ज्योग्राफी के अंदर। तो ये वाला क्वेश्चन देखो, दक्षिण पश्चिम मानसून पवनों को भारत से जाने से रोकता है, क्योंकि अगर हिमालय नहीं होता तो ये हवाएं आगे निकल जाती। मेजर ध्यानचंद के बारे में जब बात हुई थी, मैंने बताया था कि इंडिया हॉकी में बहुत नामी था। ये मैंने कब बताया था डिस्कशन में, बताता हूं आपको। बात हो रही थी नेशनल गेम के बारे में कि हॉकी जो है इंडिया का नेशनल गेम नहीं है। हमने कहा था कि हॉकी इंडिया का नेशनल गेम नहीं है। मेजर ध्यानचंद हमारे एमिनेंट हॉकी प्लेयर थे और India back to back Olympic में छह गोल्ड मेडल जीता था। इस नाते कह कह के लोगों ने हॉकी को नेशनल गेम बना दिया, यही स्टेटमेंट था।
ऐसी चीजों को जो सरकार ने ऑफिशियली डिक्लेयर ना की हो, कह कह के बना दी गई हो, इन्हें कहते हैं डी फैक्टो, बाय डिफॉल्ट। अगर सरकार किसी चीज को ऑफिशियली डिक्लेयर करेगी तो भारत के गैजेट में, राजपत्र में वो पब्लिश किया जाएगा। जैसे नेशनल रिवर गंगा है, ये गैजेट में लिखा हुआ है। नेशनल एक्वेटिक एलिमेंट डॉल्फिन है, वो लिखा हुआ है गैजेट में। नेशनल एनिमल टाइगर है, गैजेट में मेंशन्ड है। पर हॉकी नेशनल गेम है, ये गैजेट में सरकार ने जारी नहीं किया। तो ऐसी चीजें जो ऑफिशियली सरकार ने डिक्लेयर ना की हो, कह कह के बना दी गई हो, डी फैक्टो वर्ड यूज करते हैं उसके लिए। तो हॉकी भारत का नेशनल गेम नहीं है, उसको डी फैक्टो नेशनल गेम बोलेंगे। चार ऑप्शन आ जाएं, हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल और एक लिखा हो नन ऑफ दीज, तो नन टिक करना। पर अगर चार गेम आ जाएं, हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल और टेबल टेनिस, तब मजबूरी है हॉकी टिक करना, क्योंकि वो डी फैक्टो बाय डिफॉल्ट है। क्योंकि major Dhyanchand famous hockey player थे, बैक टू बैक छह गोल्ड इंडिया जीता ओलंपिक में, इस नाते पॉपुलर ज्यादा था। वही क्वेश्चन लिखा है, एज इट इज लिखा है छह गोल्ड मेडल। बी ऑप्शन देखो, बाकी सब में तीन, पांच, फिर ये चौबीस एक और कुछ लिख रहा है नीचे नाइनटीन ट्वेंटी। हाँ, यही समय था जब वो खेलते थे। हिटलर ने बड़ी तारीफ की थी इनकी, हिटलर ने बहुत तारीफ की थी। उन्नीस सौ अट्ठाईस से लेकर छप्पन तक इंडिया छह लगातार गोल्ड जीता था। वाइल विनिंग कितने कंसेक्यूटिव हॉकी गेम जीता। अब ये दो ऑप्शन में गड़बड़ कर सकते थे, छह गोल्ड तो क्लियर है, पर दो ऑप्शन में छह दे रखा है। अब इंडिया लगातार कितने हॉकी गेम जीता था तो ये कौन बना पा, बता पाएगा बताओ। भारत लगातार चौबीस खेल जीता, चौबीस गेम जीता था कि अठारह गेम जीता था, ये याद रखना मुश्किल है। छह वाला आप आसानी से बता सकते थे। अब इस क्वेश्चन में दिक्कत क्या है, छह गोल्ड मेडल ये बताया हुआ है, पर लगातार इंडिया हॉकी में चौबीस गेम जीता था ये नहीं बताया है मैंने। छह गोल्ड बताया है तो दो ऑप्शन हट गए, दो में अटक गए बात यहाँ पर। तो यहाँ रिस्क लेने की बात थी, क्योंकि इंडिया लगातार अट्ठारह खेल जीता, चौबीस जीता था, ये किसी ने किसी ने भी नहीं बताया होगा कि लगातार इंडिया इतने गेम जीता था। Which of the following dance traditionally start in the evening after preliminaries that include drumming on the maddalam, south की बात आ रही है देखो maddalam, and conclude only at daybreak. Invocatory drumming on the mandalam and conclude only at daybreak. अब ये क्वेश्चन में दिक्कत आती है आपको, ये नहीं बनता क्योंकि मड्डलम शब्द आ रहा है तो कथक नॉर्थ इंडिया का है, कथक नहीं है इसमें। अब इन तीन में अटक जाते हैं आप, इन तीन में अटक जाते, जबकि क्वेश्चन ये है कथकली कहाँ का डांस है, केरल का। और ये आप नहीं, ये सिविल सर्विसेज वाले पेपर दे रहे होते उनसे भी नहीं बनता। कोई सिविल्स की तैयारी कर रहा हो तो पूछना कि ये क्वेश्चन बनाने वाला है क्या, सिविल सर्विसेज वाले से भी बहुत मुश्किल चांस है कि ये क्वेश्चन बन पाएगा। कि ये पर्टिकुलर पूछ रहा drumming on the maddalam and conclude only at day break, तो मैं सिविल सर्विसेज तक का एग्जाम्पल दे रहा हूँ, छोटे मोटे एग्जाम की तो बात ही छोड़ दो। कथकली कहाँ का डांस है ये क्वेश्चन है, इसके एमिनेंट प्लेयर कौन है परफॉर्म करने वाले वो क्वेश्चन है। ये जानबूझ के और डिटेल में जाके इसने बनाया कि ना बने क्वेश्चन, छोड़ के आना था ये।
नहीं करते कोई दिक्कत नहीं होता। राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है, सीधा क्वेश्चन है। तो जो नहीं बनना है वो भी क्लियर है, जो बनना है वो भी क्लियर है। राष्ट्रपति का इक्विवेलेंट स्टेट में होता है गवर्नर। रा-, राष्ट्रपति जो केंद्र में, राष्ट्रपति का इक्विवेलेंट स्टेट में गवर्नर, तो जनरली कितना होता है? पांच साल, जनरली पांच साल। Electric current, alternating current system किसने डेवलप किया था? Nikola Tesla. भाई एडिसन ने तो बल्ब इन्वेंट किया था, एडिसन आंसर नहीं है, फैराडे नहीं है, फ्रैंकलिन नहीं, निकोला टेस्ला ये बन, बन गया होगा सबसे। टेस्ला के बारे में तो कहानी बचपन में भी कहीं पढ़ी हुई है। अल्टरनेटिंग करंट को लेकर ये क्वेश्चन सबसे बना होगा, शायद ही किसी ने गलत किया हो। थॉमस अल्वा एडिसन ने बल्ब इन्वेंट किया था, ये पढ़ाया भी हुआ है। तो इसमें निकोला टेस्ला ये सबका सही होगा, शायद ही किसी का गलत हुआ हो कि इंजीनियर हो टेस्ला के बारे में ना जानता हो। तमिलनाडु में सबसे ज्यादा बारिश कब होती है? विंटर रेन बताया था। भारत के दो हिस्से में विंटर रेन होती है। नॉर्थ इंडिया में कश्मीर वगैरह में सर्दियों में बारिश होती है, उसका कारण होता है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जो बनता है भूमध्य सागर के ऊपर। नॉर्थ इंडिया में सर्दियों में बारिश होती है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण, जो कि बनता है, अ, भूमध्य सागर मेडिटेरेनियन सी के ऊपर। और साउथ इंडिया में सर्दियों में बारिश होती है नॉर्थ ईस्ट मानसून जब रिट्रीट करता है, जब वो वापसी करता है, नॉर्थ ईस्ट मानसून की वापसी के समय। तो तमिलनाडु के तट पर सर्वाधिक वर्षा ये समय है, अक्टूबर नवंबर इवन दिसंबर भी। फंडामेंटल ड्यूटी कब आई थी बताओ जरा? यूएसएसआर से लिया गया था 1976 अमेंडमेंट एक्ट, 1976 वाला जो अमेंडमेंट था, 10 ड्यूटी जोड़ी गई थी और 11वीं ड्यूटी जोड़ी गई थी 2002 86 अमेंडमेंट में। 10 ड्यूटी जोड़ी गई थी 76 वाले अमेंडमेंट में और 11वीं ड्यूटी जोड़ी गई थी 2002 कि हर पेरेंट की जिम्मेदारी है कि अपने बच्चे को स्कूल भेजे, ये भी ड्यूटी है, कर्तव्य है। बोकारो स्टील प्लांट कहाँ स्थित है? ये नहीं बनेगा क्वेश्चन, और कॉपी में लिखवा भी रखा है। 3 स्टील प्लांट लिखवाए थे, 3 लिखवाए थे, फिर चौथा बोकारो लिखवाया था। 3 लिखवाए थे जो विदेशियों की सहायता से बने थे सेकंड 5 ईयर प्लान में, उसमें लिखवाया था भिलाई, दुर्गापुर, अ, भिलाई लिखवाया था, दुर्गापुर लिखवाया था, राउरकेला लिखवाया था, फिर चौथा स्टील प्लांट बोकारो लिखा था। वो 3 विदेशियों की सहायता से बने थे, सेकंड 5 ईयर प्लान में बताया था। उसके बाद बताया था बोकारो के बारे में। ये भी क्लास का क्वेश्चन है सीधा। नाइट्रोमीथेन बताओ भाई, नाइट्रोमीथेन बता पाओगे कि नहीं? नाइट्रो है तो ये अमोनिया तो नहीं होना चाहिए, एन एच थ्री तो अमोनिया होता है, एन एच थ्री अमोनिया होता है तो बैलेंसिंग करके बॉन्ड तो बनना चाहिए पहले। नाइट्रोमीथेन इसमें से कौन होगा? सीधा सीधा केमिकल फार्मूला बताना है, केमिस्ट्री का डायरेक्ट क्वेश्चन, केमिस्ट्री नहीं भी याद हो तो भी बनेगा। नाइट्रोमीथेन क्या होता है? एनओ टू ग्रुप को जोड़ना है अमोनिया, इसका अमोनिया, अ, सी एच थ्री के साथ, मीथेन के साथ, ये बनता क्वेश्चन, ये सीधा बन जाता।
भाई नाइट्रोजन में सात हैं और सी को बॉन्डिंग करोगे तीन एच आएंगे, कार्बन का एक खाली है तो बॉन्ड जोड़ोगे ना सी को एन के साथ, सी पे तीन एच लगाओगे और एक कभी वैलेंसी एक कभी खाली है तो एन से जोड़ोगे, एन में सात है, एक इससे जोड़ोगे आठ, ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। तब स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे तब भी इजीली बन जाएगा। ये सिंपल क्वेश्चन है। अब पचास क्वेश्चन ये हो गए आपके पहली शिफ्ट सिविल जो हुआ था, कितना टफ पेपर है बताओ जरा मुझे। अब वो लोग नहीं दिख रहे हैं मुझे जो कह रहे थे दो क्वेश्चन आए तीन आए हैं, वो एक भी नजर नहीं आ रहे। चेपकली जो था वो भी शर्म के मारे गायब हो गया। पचास में से कितने क्वेश्चन है, इससे ज्यादा जीएस की जरूरत थी क्या करने की? मुश्किल से मुझे दस बारह क्वेश्चन ऐसे दिख रहे हैं पूरे पेपर में जो तुम छोड़ के चले आते और वो किसी से भी ना बनते तो भी तुम्हारा स्कोर बहुत अच्छा रहता। पूरे पेपर में काउंट कर लेना मैंने कितने बोले हैं, दस बारह क्वेश्चन होंगे पूरे ऐसे जो आपको हवा नहीं लगी होगी। अब उसे पढ़ाने वाले की गलती है कि कॉपी नहीं खोल के जाओगे या क्लास पूरी नहीं करोगे, बच्चों की गलती है इसमें। आप पूरे काउंट कर लो, दस बारह होंगे, पर ऐसा नहीं कि तीस क्वेश्चन भी ना बनते। मैं मानता हूं कि दो चार क्वेश्चन नहीं याद आते, पर तीस प्लस रहते ये मैं कंफर्म कह सकता हूं। जबकि ये बच्चों ने बोला कि बहुत टफ सेट आया था। बाकी सेट में शाम को कराऊंगा, जब सात बजे अभी फिर क्लास होगी तो बाकी पेपर भी कराऊंगा मैं सॉल्व। और आगे के लिए भी, आगे के लिए भी ध्यान रखें, जीएस का मतलब है जीएस में इतने subject, polity, history, geography, GK and current affair, उसी के साथ इकोनॉमी कराता हूं मैं, चार हो गए। उसके बाद फिर आपका लाइफ साइंस, एनवायरनमेंट, इतना पढ़ने के बाद फिजिक्स, केमिस्ट्री, नाइन टेंथ की एनसीईआरटी बुक, ये जीएस है। और कई एग्जाम में उसके अलावा कंप्यूटर के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। SSC je का जुलाई 2022 का जो बैच मैंने कराया है, सबसे ज्यादा जीएस मैंने उसमें कराया हुआ है और ए टू जेड पूरा जीएस पढ़ा रहा हूँ सारा का सारा। SSC je जुलाई वाले बैच में 2022 वाले में फिर बता रहा हूँ, फिर बाद में मत कहना। पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया, GK and current affair including economy हो गया, लाइफ साइंस खत्म, उसके नोट्स भी आपको प्रोवाइड करता जा रहा हूँ जो जो सब्जेक्ट करा दिए हैं मैंने। अगला सब्जेक्ट उसमें भी इन्वायरमेंट चल रहा है, इन्वायरमेंट में दो चैप्टर खत्म, दूसरा चैप्टर आज खत्म होगा। इन्वायरमेंट जब खत्म हो जाएगा तो फिर अगला सब्जेक्ट कराऊंगा उसमें फिजिक्स केमिस्ट्री। फिजिक्स केमिस्ट्री क्योंकि मुझे इस बात का भरोसा नहीं हो रहा है कि बच्चे एनसीईआरटी पढ़ के जाएंगे, चाहे मैं एक हज़ार बार कह दूं। तो नाइन टेंथ की एनसीईआरटी में से जितनी चीज़ें मुझे करानी है मैं अपने आप करा दूंगा दिसंबर में। तो फिजिक्स केमिस्ट्री की समस्या भी खत्म, केवल आपका एक टॉपिक बचेगा कंप्यूटर बेसिक्स। तो जब फिजिक्स केमिस्ट्री खत्म करा दूंगा उसी बैच के अंदर, तब फिर कंप्यूटर बेसिक्स कोशिश करूंगा कि आईसीटी करा दूं एक बार उसमें, क्योंकि वो एक ऐसा कंप्लीट बैच हो जाएगा कि आपको कहीं भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक जगह सारा कुछ अवेलेबल होगा। जो बैच नहीं भी कर पा रहे हैं उसके नोट्स भी अवेलेबल करा रहा हूँ टेलीग्राम वगैरह पे, फेसबुक पे भी लिंक डाल देता हूँ मैं, UNACADEMY कम्युनिटी पोस्ट में ही पड़े हुए हैं। पर कॉपी पलटनी तो आप ही को पड़ेगी, टीचर घर आके कॉपी तो नहीं पलटेगा ना।
Polity, history, geography, life science मतलब bio, GK current affair including economy, environment, इतने सब्जेक्ट खत्म हो, ये इतने करा दिए हैं। एनवायरनमेंट लास्ट चल रहा है, इसके बाद फिजिक्स केमिस्ट्री, उसके बाद कंप्यूटर, और उसके आगे कहानी। अब इतना लंबा प्लान तो पहले से नहीं कर रहा हूं, पर उतना कराने के बाद फिर मैं कोशिश करूंगा, उसके बाद फिर मैं कोशिश करूंगा कि स्टेट लोकल जीएस कुछ करा दूं। स्टेट में भी तीन स्टेट मेरे दिमाग में है अभी, यूपी, बिहार, राजस्थान। स्टेट लोकल मेरे दिमाग में है, पर वो कराऊंगा तो जनवरी में कहीं आएगा, और उसमें आपका तीन स्टेट पहले कराऊंगा, बिहार, यूपी और राजस्थान। अभी कंफर्म नहीं बोल रहा हूं मैं, उसका प्लान करूंगा। फिजिक्स केमिस्ट्री तक का क्लियर कर रहा हूं कि दिसंबर में वहां तक करा दूंगा मैं। तो SSC JE 2022 का जुलाई वाला जो बैच कराया है उसमें जीएस कवरेज सबसे ज़्यादा है। अगर वो बैच कर लेते हो, वो पूरा जीएस खत्म कर लोगे तो जीएस की समस्या दूर हो जाएगी, पर आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे सब्जेक्ट और रिवीजन करना पड़ेगा। तो जो बच्चे वो बैच कंप्लीट कर चुके हैं कम से कम वो रिवीजन पूरी कर लो। टेक्निकल भी बिना रिवीजन के तो याद नहीं हुआ होगा। मैं कई बार मैं ये बच्चों की भी गलती नहीं दे रहा हूँ कि मान लो जीएस कोई नहीं बना पाया, क्योंकि जब नोटिफिकेशन आया तो बच्चों ने कहा सर पेपर बहुत कम टाइम में ही होने वाला है, अब मुझे तो खाली जीएस पढ़ाना है, और मैं बोलूं यार जीएस 50 क्वेश्चन थे 40 बन जाते, वो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से बन जाते, क्या बच्चा भी उतना कंफर्टेबल रहेगा? पॉइंट यहां पर है। तो बच्चा तो जब रिवीजन करेगा तभी कर पाएगा, चाहे टेक्निकल चाहे नॉन टेक्निकल, और वो उसमें टीचर कुछ नहीं कर पाएगा, वो आप ही को करना पड़ेगा। तो इसीलिए पेपर डिस्कस करना जरूरी था कि भाई स्टूडेंट के हिसाब से लग रहा है क्वेश्चन कम है, टीचर के हिसाब से देख रहा हूं तो भाई 10-12 क्वेश्चन छोड़ के सारे करा रखे हैं, फिर क्यों नहीं बना? तो पढ़ाया हुआ है पर रिवीजन करना जरूरी है, रिवीजन नहीं करेंगे तो दिक्कत होगी। मैं बताता रहा हूं आप ही के बैच में जो जुलाई वाला बैच है, एक बच्चे ने किए 42 क्वेश्चन, एक ने किए 38 क्वेश्चन। उस क्लास के कितने स्टूडेंट हैं जिन्होंने 35 से ऊपर किया है? और दिक्कत कहां पर आई, जब मैंने पॉलिटी शुरू किया था उस समय क्लास में 400 के ऊपर बच्चा क्लास कर रहा था। हिस्ट्री हुआ 50 कम हुए, ज्योग्राफी हुआ 50 कम हुए, मतलब बच्चा पेशेंस नहीं रख पाता, या उसको लगता है टेक्निकल छूट गया है, एप्टी रीजनिंग छूट गया है, कोई भी बैच वो पूरा नहीं करते। तीन सब्जेक्ट टेक्निकल में छूट जाएंगे, दो चैप्टर एप्टी छूट जाएगा, तीन सब्जेक्ट जीएस में छूट जाएंगे। तो ऐसी पढ़ाई से काम नहीं चलेगा, क्योंकि सिलेबस तो पूरा करना ही पड़ेगा, कंपटीशन है टफ। पुराना बच्चा जो तैयारी में साल दो साल से वैकेंसी नहीं आई है वो भी बैठा हुआ है, वो जीएस में भी सारा कुछ पढ़ के बैठा हुआ है, वो रिवीजन भी करके बैठा हुआ है, तो कंपटीशन उनसे भी है। इस बात को आप समझिए। मैं क्यों बार बार इस बात पे जोर दे रहा हूं, फॉर्म आया है, आपको भले चार महीना मिल रहा है तैयारी के लिए, पर जो पुराना बैकलॉग है, जो पुराने स्टूडेंट बैठे हुए वैकेंसी आ रही है, वो भी तो कम्पीट कर रहे हैं, और वो पहले से पढ़ के बैठे, वो जीएस मिड से ही दो बार पढ़ चुके हैं, नोट्स भी पढ़ चुके, रिवीजन भी कर चुके, तो वो लोग चालीस प्लस करके आ रहे हैं क्वेश्चन।
तो कंपटीशन उनसे है, पढ़ाई का कोई शॉर्टकट नहीं है, कोई इजी ट्रिक मेरे पास नहीं कि मैं छड़ी घुमाऊं और पूरा जीएस याद हो जाए आपको। पढ़ना तो पड़ेगा और सब्जेक्ट को छोड़ना अफोर्ड नहीं कर सकते आप। आप मेरे से कहें कि सर दो सब्जेक्ट कौन से छोड़ दूं, मैं कहूँगा भाई पूरे पढ़ने पड़ेंगे। दो दो चार चार क्वेश्चन भी अगर आ गए और आप चार क्वेश्चन नहीं करके आए आते हुए कि सबसे बन रहा है और आपसे नहीं बन रहा। अब अगर मैं पढ़ा रहा हूँ और तीन सौ बच्चा पढ़ रहा है और पचास बच्चा उसमें से जो वो सब्जेक्ट छोड़ गया और चार क्वेश्चन आ गए, तो उस बैच के बाकी बच्चे तो आगे निकल गए। कंपटीशन रिलेटिव है कि आपके बगल वाला आपसे ज़्यादा पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा। यदि वो आपसे ज़्यादा मेहनत कर रहा है तो कंपटीशन में आपसे आगे निकल गया। दो दो तीन तीन नंबर में रैंक कितनी पीछे चली जा रही है, लाखों बच्चा पेपर दे रहा है, ये आपको पता है, कुछ नया तो नहीं बता रहा हूं मैं। शॉर्टकट कुछ नहीं है, पढ़ना पड़ेगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि अब तुम SSC je से फ्री हो गए। मेंस की तैयारी 120 के ऊपर जिस बच्चे का बन रहा है, मेरे हिसाब से उसको मेंस की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि मेंस में भी वो ऐसा कुछ नहीं पढ़ रहा, जो मेंस के लिए भी वो तैयार करेगा वो बाकी एग्जाम में काम आएगा ही आएगा, उसका टाइम वेस्ट नहीं जा रहा है। दूसरी बात, आरआरबी जेई के लिए UNACADEMY बैच अभी शुरू कर रहा है, तो जीएस अगर ये पूरा कर रखा है तो वहां काम आ जाएगा, करंट अपडेट करना पड़ेगा, बाकी जीएस वहां काम आ जाएगा आपका। और अभी टाइम है कि मान लो आईएमडी का पेपर दिसंबर में है अभी, वहां भी जीएस क्वेश्चन मिलेंगे बहुत। डीआरडीओ का पेपर हुआ है, वहां भी जीएस यही सब आया था। जी डीआरडीओ में तो काफी क्वेश्चन बच्चों के बन गए हैं, उसमें दिक्कत नहीं आई। तो पॉइंट ये है कि अब जो अगले साल में पेपर होंगे 24 के पहले पहले वैकेंसी आपको खूब मिलेंगी, अभी और वैकेंसी बैक टू बैक आएंगी। मुझे लगता है कि आरआरबी की वैकेंसी भी ठीक होंगी, यूपीपीएससी ए भी आएगा, मेरा अपना मानना ये है, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ सीटें काफ़ी ज़्यादा रहती है दोनों में, और 24 में चुनाव है तो उसके पहले पहले वैकेंसी देनी पड़ेगी। तो यही एक गोल्डन ईयर है जहां पर सिलेक्शन ले सकते हैं। शॉर्टकट के चक्कर में मत पड़िए, पढ़ लीजिए। और जो फेक आईडी वाले हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि जीवन भर इस काम में मत लगो भैया, तुम भी पढ़ लो, सेलेक्ट हो जाओ कि तुम्हें ये सब हरकतें ना करनी पड़े कि शीशे के सामने खुद खड़े हो जाओ तो शर्मिंदा हो जाओ कि टीचर मेहनत से पढ़ा रहा है और मैं फेक आईडी बना के कमेंट कर रहा हूँ। कम से कम पढ़ ही लो, सेलेक्ट हो जाओ, टीचर को बड़ा अच्छा लगेगा और तुम भी सेलेक्ट हो जाओगे तो टीचर का कोई नुकसान नहीं तुम्हारे कमेंट करने से, तुम्हारा लॉस है। एज ए टीचर मुझे खुद को लग रहा है कि कितना बच्चा तो इसी काम में लग गया। कमेंट करो, चार कमेंट और करो, पर जाके उसके बाद ढंग से पढ़ लो, सेलेक्ट हो जाओ कहीं। जो तुमसे ये काम करवा भी रहा है वो जीवन भर नहीं करवाएगा, चाहे कोई भी करवा रहा हो, और तुम्हें खुद को पता है क्यों कर रहे हो। और जब तक मुझे कंफर्म नहीं होता मैं ये बात करता भी नहीं। मुझे ये भी पता है कि कौन करवाता है और क्यों करवाता है, इतना तुम भी समझते हो कि 50 में से अगर 40 क्वेश्चन जीएस में आएंगे तो दिक्कत तो बहुत लोगों को होगी इस बात से कि जीएस में इतने क्वेश्चन बन रहे हैं इनके, तो कुछ मत करो, 10 लोगों को फेक आईडी बना के क्लास में एंटर करा दो। नया बच्चा तो कुछ जानेगा नहीं, नए बच्चे को लगा होगा कि 50 में दो क्वेश्चन आए होंगे, चाहे भले 40 मिल रहे हो, पर 10 लोग 15 लोग फेक आईडी बना के बोलेंगे नया बच्चे क्या, नए बच्चे का नुकसान करोगे उल्टा आप। भाई 12 साल में टीचर को कुछ नहीं प्रूव करना, 6 लाख बच्चे पढ़ा चुके, हमें प्रूव नहीं करना, ना मुझे कोई पब्लिसिटी ना कोई पॉपुलैरिटी चाहिए। 6 लाख बहुत बड़ा नंबर होता है।
जो मैंने पढ़ाया है 400, 500, 600 तक के बैच पढ़ाए हुए हैं, तो मुझे वो भी नहीं सिद्ध करना। पॉइंट क्या है कि आप नए बच्चों का नुकसान कर देते हो। जो नया बच्चा है उसको कुछ नहीं पता, बेचारा पहले ही परेशान है, ब्लैंक है, अब उसको कहाँ किससे पढ़ना है, आप पहले ही फेक आईडी बना के उसका मोरल डाउन कर दोगे। तो ये काम मत करिए, अपना भी नुकसान कर रहे हो, दूसरे का भी लॉस कर रहे हो। टीचर को उससे कोई नुकसान, एक परसेंट नुकसान नहीं है। ठीक है, चलो क्लास ये वाला सेशन हो गया। अब शाम को मैं कराऊंगा आगे के जो पेपर है इसके बाकी के। आज जितने हो जाएंगे ठीक है, नहीं तो फिर एक तारीख को फिर से कराऊंगा मैं, क्योंकि नौ पेपर है, समय तो लगेगा ही। आठ पेपर अभी और है, शाम में कोशिश करूंगा दो पेपर करा दूं, फिर बाकी एक तारीख को टाइम रहेगा तो एक तारीख को भी कराऊंगा। ठीक है class, thank you, thank you all.